तो जी नमस्कार, मैं Shiva ji Sir आज आपके लिए उत्तर प्रदेश स्पेशल का क्लास शुरू करने जा रहा हूँ। इससे पहले आप तमाम वीडियो हमारे चैनल हिंदी सीखे चैनल के माध्यम से देखें, जिसमें हिंदी, संस्कृत, जीएस में विज्ञान और संविधान और यूपी स्पेशल के तमाम सब्जेक्टों के पार्ट वाइज प्लेलिस्ट में डाले गए हैं। आप अधिक से अधिक उनको शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के पास सब्सक्राइब कीजिए, अपने अपने आप को अपने से सब सब्सक्राइब कीजिए, अपने जो भी सहयोगी उनको बोलिए, ठीक, क्योंकि हम लॉकडाउन के दौरान आपको निःशुल्क और निस्वार्थ भाव से शिक्षा देने की कृपा कर रहे हैं, ठीक। तो आज का जो टॉपिक होगा वो उत्तर प्रदेश स्पेशल होगा, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बेहद ही इम्पॉर्टेंट, परीक्षा के दृष्टिकोण से आज ही बहुत ही शानदार टॉपिक उत्तर प्रदेश स्पेशल। आप कहीं मत जाइए, बिल्कुल अंत तक बने रहिए, क्योंकि फिल्म का रस और फिल्म का जो भी कहानियाँ तभी समझ में आती है जब आप फिल्म को पूरे अंत तक पूरे ध्यान से देखते हैं, नहीं तो मालूम नहीं चलता कि कब जॉनी लीवर आया और चला गया, ठीक। तो ये सब चीज़ें हैं। आज हम पढ़ाने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश स्पेशल में आज का जो टॉपिक होगा उत्तर प्रदेश का परिचय, उत्तर प्रदेश का परिचय, ठीक। देखिए दोस्तों, आपका ये उत्तर प्रदेश का मैं मैप बना दिया हूँ, ठीक। इसमें जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसको मैं पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत अधिक चीज़ें देने से बहुत फ़ायदे नहीं है, ठीक। जो परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है उनको पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक। उत्तर प्रदेश का परिचय सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में कितने ज़िले हैं, तो ज़िलों की संख्या जो है पचहत्तर ज़िले, ठीक। मंडल जो है वो आपके अट्ठारह मंडल हैं उत्तर प्रदेश में, ठीक। नगर निगम, नगर निगम आपके सत्रह, ठीक। और तहसील जो तीन सौ पचास के लगभग है, ठीक। तो ये आपका एक डाटा है जो पिछले परीक्षाओं में पूछा है, आगामी परीक्षाओं में भी पूछ सकता है, ठीक। तो जिले कितने हैं तो पचहत्तर है, मंडल कितने अठारह है, नगर निगम कितने हैं सत्रह है, तहसील कितने हैं तीन सौ पचास हैं। एक डाटा मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक, ये उत्तर प्रदेश के परिचय में, ठीक। उसके बाद आगे आते हैं उत्तर प्रदेश का जो अक्षांशीय विस्तार और देशांतरी विस्तार कितना, उसको जानेंगे। दोस्तों आपका जो ये आपका उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी बिंदु है, ठीक, और ये आपका दक्षिणी बिंदु, ठीक, और इधर आपका पूर्वी और इधर आपका पश्चिमी, ठीक। तो यानी चार दिशाएं कहीं भी होती हैं तो उत्तर प्रदेश के भी चार दिशा। सबसे पूर्वी अगर जिला देखा जाए तो बलिया, पूर्वी जिला कौन है? बलिया। सबसे पश्चिमी दिशा जिला शामली, सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर, सबसे दक्षिणी जिला आपका सोनभद्र। यानी क्वेश्चन बनता है कि उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला तो बलिया, सबसे पश्चिमी जिला शामली, सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर, सबसे दक्षिणी जिला सोनभद्र। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। सबसे बड़ी बात मैं अक्षांश और देशांतरी विस्तार बताना चाहता हूँ। तो उत्तर प्रदेश का जो अक्षांशीय विस्तार है, अक्षांशीय विस्तार का मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए आपकी पृथ्वी जो है, तो पृथ्वी पे जो रेखाएं ऐसे होती हैं, ठीक, यानी क्षैतिज रेखाओं को हम अक्षांश रेखा बोलते हैं, ठीक, और ऐसे जो रेखाएं होती हैं उनको हम देशांतर रेखा बोलते हैं, ठीक। तो उत्तर प्रदेश का जो अक्षांश विस्तार है, अक्षांशीय विस्तार है, वो आपका तेईस अंश बावन मिनट से, ठीक, तीस अंश के लगभग है। तेईस अंश बावन मिनट से तीस अंश चौबीस मिनट के लगभग है, ठीक। यह अक्षांशीय विस्तार होता है। उसके बाद देशांतरी विस्तार देखेंगे, उत्तर प्रदेश का देशांतरी विस्तार तो आपका है सतहत्तर अंश से जीरो पाँच मिनट, सतहत्तर अंश से जीरो पाँच मिनट, और उसके बाद फिर से चौरासी अंश से अड़तीस मिनट, ये आपका देशांतर यानी पूर्वी देशांतर। भारत किस देशांतर में, तो आप जानते हो, तो पूर्वी देशांतर में, तो उत्तर प्रदेश भी किस देशांतर में होगा, पूर्वी देशांतर में। तो इसका विस्तार सतहत्तर जीरो पाँच से चौरासी अड़तीस, ठीक। उसके बाद तीस अक्षांश विस्तार देखा जाए तो तीस से चौबीस से तेईस से बावन, ठीक। अब देखिए ये आपका अक्षांशीय विस्तार रहा और देशांतर। अब उत्तर प्रदेश की जो लंबाई है, आपका ये पूरब हो गया और ये होता है पश्चिम, ये होता है उत्तर, ये होता है दक्षिण। तो उत्तर प्रदेश की जो पूरब से पश्चिम की लंबाई है 650 किलोमीटर है, उत्तर से दक्षिण 240 किलोमीटर है, ठीक। यानी उत्तर प्रदेश की जो लंबाई है पूरब से पश्चिम 650 और उत्तर से दक्षिण 240, इसका यदि गुणा करते हैं तो आपका हो जाता है दो चालीस नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। यानी उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वह चालीस जीरो नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, भारत उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल, ठीक। अब देखिए तो ये आपका उत्तर प्रदेश का विस्तार रहा। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला बलिया, सबसे पश्चिमी जिला शामली, सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर, सबसे दक्षिणी जिला सोनभद्र। ठीक, आगे कुछ और परिचय देना चाहेंगे इसी मैप से ही संबंधित। अब देखिए, मैं क्वेश्चन बनता है कि नेपाल उत्तर प्रदेश के किन किन जिलों से संपर्क करता है या उत्तर प्रदेश के कौन कौन से जिले नेपाल के सीमा से संपर्क करते हैं। एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश से एकमात्र विदेशी देश जो संपर्क करता है वो नेपाल है, जिसमें आपका मान लीजिए उत्तर प्रदेश से कौन कौन जिले एक है पीलीभीत, उसके बाद लखीमपुर खीरी, उसके बाद बहराइच, उसके बाद बलरामपुर, उसके बाद सिद्धार्थनगर, उसके बाद महाराजगंज। यानी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक। और आपका एक और जिला है पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, ठीक, उसके बाद बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, ठीक। ये आपके ज़िले जो हैं ये उत्तर प्रदेश से संपर्क करते हैं, यानी नेपाल की सीमा से संपर्क करते हैं। इसमें पहला क्या आता है तो पीलीभीत आता है, उसके बाद लखीमपुर खीरी आएगा, उसके बाद बहराइच आएगा, उसके बाद बलरामपुर आएगा, उसके बाद सिद्धार्थनगर आएगा, ठीक, उसके बाद महाराजगंज, ठीक। इसी में आपका एक और जिला संपर्क करता है यहाँ पर श्रावस्ती, ठीक। यानी नेपाल से कौन कौन से जिले संपर्क करते हैं? पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। ये उत्तर प्रदेश से संपर्क करते हैं, मतलब नेपाल की सीमा से संपर्क करने वाले उत्तर प्रदेश के जिले हो गए, ठीक। आगे आते हैं, अब देखिए ये आपका बिहार है, तो बिहार की तरफ का तमाम जिले हैं, उसको बहुत डिटेल जानने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये याद जरूर रखिएगा कि उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला बलिया है। आगे आइए, फिर से नीचे आते हैं तो एक सोनभद्र जो जिला है ये उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला। उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला कौन है? सोनभद्र है। जो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा ऐसा जिला जो सबसे अधिक राज्यों से या राज्यों की सीमाओं से संपर्क करता है, तो वो है आपका सोनभद्र। देखिए आपका एक एमपी हो गया, एक छत्तीसगढ़, एक झारखंड, एक बिहार। यानी कहने का मतलब यह है कि उत्तर प्रदेश का जो सोनभद्र जिला है वह भारत के चार राज्यों की सीमाओं से संपर्क करता है। एक मध्य प्रदेश हो गया, उससे अलग होकर छत्तीसगढ़ बना था, एक बिहार हो गया, उससे अलग होकर झारखंड बना था। यानी एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक। यानी सोनभद्र से कितने राज्य की सीमाएं संपर्क करती है? चार। और सोनभद्र उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणतम जिला है, ठीक। एक और क्वेश्चन बन सकता है कि उत्तर प्रदेश की सबसे जो दक्षिणतम सीमा है किस राज्य से संपर्क करती है? तो छत्तीसगढ़, ठीक। आगे चलते हैं, ये आपका ललितपुर है। तो ललितपुर एक ऐसा जिला है जो मध्य प्रदेश के, यानी मध्य प्रदेश से तीन ओरों से घिरा हुआ है, यानी मध्य प्रदेश की सीमा से तीन दिशाओं से घिरा हुआ है। क्वेश्चन बन सकता है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा ऐसा जिला है जो मध्य प्रदेश के तीन दिशाओं से होकर घिरा हुआ है, तो आपका ललितपुर होता है, ठीक। आगे आते हैं, ये आपका मान लीजिए राजस्थान है। देखिए ये सब याद रखिएगा, राजस्थान जो है मथुरा, मथुरा और आगरा, मथुरा और आगरा के जिला से संपर्क करते हैं, यानी राजस्थान की जो सीमा है वो मथुरा और आगरा के जिले से संपर्क करती है, ठीक। उसके बाद आपका दिल्ली हो गया, तो दिल्ली आपका मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर की सीमा संपर्क करती है, ठीक। उसके बाद आप आ गए शामली, तो शामली एक जो जिला है ये हरियाणा की सीमा से संपर्क करता है, जो उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है, उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है, ठीक। यानी क्वेश्चन बनता है कि उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन है, तो शामली, ठीक। अब इसका रीजन एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि उत्तर प्रदेश की सीमा, उत्तर प्रदेश की सीमा पश्चिम में किस राज्य से अंत में, मतलब सबसे अंत में संपर्क करती है, तो हरियाणा, ठीक। उसके बाद आते हैं आपका सहारनपुर, तो सहारनपुर जो है ये एचपी यानी हिमाचल प्रदेश। सहारनपुर एक ऐसा जिला है जो हिमाचल प्रदेश से संपर्क करता है और सहारनपुर उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है, ठीक। अब देखिए क्वेश्चन ये हो गए। अब एक और क्वेश्चन बनता है कि उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश की सीमाओं से कितने राज्य की सीमाएं संपर्क करते हैं, तो आप काउंट कर सकते हैं। उत्तराखंड एक है, उत्तराखंड यानी उत्तराखंड भी होता है, यानी अगर यहाँ से यानी हिमाचल प्रदेश से एक, हरियाणा दो, राजस्थान तीन, दिल्ली चार, मध्य प्रदेश पाँच, छत्तीसगढ़ छः, झारखंड सात, बिहार आठ और उत्तराखंड नौ। यानी क्वेश्चन बनता है कि उत्तर प्रदेश की सीमा से, उत्तर प्रदेश की सीमा से कुल कितने राज्यों की सीमा संपर्क करती है, तो नौ, ठीक। यानी नौ राज्यों की सीमा उत्तर प्रदेश की सीमा से संपर्क करती है। अगर दिल्ली को न लिया जाए, यानी क्वेश्चन जब ऐसे सिंपल बनता है कि उत्तर प्रदेश की सीमा से कुल कितने, एक कुल, मतलब उत्तर प्रदेश की सीमा से कितने राज्यों की सीमा संपर्क करती है, तो आंसर होगा आठ, और जब कुल लगा दिया तो नौ, ठीक। तो ये आपका उत्तर प्रदेश का परिचय रहा, ठीक। एक बार और डिटेल देना चाहेंगे, जिलों की संख्या पचहत्तर, मंडल अठारह, नगर निगम सत्रह, तहसील आपका तीन सौ पचास। उत्तर प्रदेश का अक्षांशीय विस्तार जो है वो तेईस बावन से तीस चौबीस, और देशांतरी विस्तार आपका सतहत्तर जीरो पाँच से चौरासी अड़तीस। उसके बाद क्षेत्रफल जो है उत्तर प्रदेश का दो सौ चालीस नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। तो ये आपका एक भौगोलिक परिचय रहा उत्तर प्रदेश का, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको हमने बताने की कोशिश की। अब एक चीज़ और देखिएगा, उत्तर प्रदेश का जो सबसे बड़ा जिला है लखीमपुर खीरी है। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला लखीमपुर खीरी है और सबसे छोटा जिला जो है वो हापुड़ है, ठीक, ये सब चीज़ें आपको मालूम होगा। उसके बाद देखिए दूसरा सबसे बड़ा जिला जो होता है सोनभद्र होता है, ठीक। और क्षेत्रफल की दृष्टि से, अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का जो स्थान है वो चौथा है क्षेत्रफल की दृष्टि से। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का स्थान चौथा है, यानी चौथे स्थान पर, यानी ध्यान दीजिएगा पहले स्थान पर कौन है तो राजस्थान, ठीक, उसके बाद आपका मध्य प्रदेश, यानी मध्य प्रदेश, ठीक, उसके बाद महाराष्ट्र, ठीक, और तब क्या है यूपी। यानी ट्रिक के माध्यम से मैं बताना चाहूँगा कि राज्य के मध्य में, राज्य के, राज्य के मध्य में महाराज, महाराज ऊपर, ऊपर यानी यूपी, आई अप मतलब होता है ऊपर, इसको अप पढ़ सकते हैं आप, ऐसे इसको हटा देंगे तो अप, अप मतलब होता है ऊपर, ऊपर बैठे हैं, कहाँ बैठे हैं, ऊपर बैठे हैं। यानी ट्रिकी के माध्यम से होता, हो सकता है कि राज्य के मध्य महाराज ऊपर बैठे हैं, यानी राज का मतलब राजस्थान, मध्य मतलब मध्य प्रदेश, महाराज मतलब महाराष्ट्र और अप मतलब उत्तर प्रदेश। तो ये हम थोड़ा बहुत ट्रिक के माध्यम से देना चाह, तो ये आपका एक भौगोलिक परिचय रहा उत्तर प्रदेश का। और भी चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक, उसको गौर कीजिएगा बेहतर तरीके से, ठीक, एवं अंत तक बने रहिएगा, ठीक। आगे चलिए, कुछ और भी क्वेश्चन बनते हैं उत्तर प्रदेश से संबंधित, उसको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक। आगे देखते हैं, आगे का जो होगा वह यह है कि जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश के नाम में परिवर्तन, उत्तर प्रदेश के नाम में परिवर्तन यानी नाम कब क्या हुआ, कैसे क्या हुआ, ये सब क्वेश्चन बनते हैं, उसको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए उत्तर प्रदेश को उन्नीस सौ छब्बीस, चौबीस जनवरी 1950 से पहले संयुक्त प्रांत कहा जाता था। क्या कहा जाता था? संयुक्त प्रांत। और 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश का गठन हुआ। क्वेश्चन बनता है, कई बार बना हुआ कि उत्तर प्रदेश का गठन कब हुआ, तो 24 जनवरी 1950 बहुत लोग गलत करके आ जाते हैं, ठीक। लेकिन होता क्या है, तो इसको मैं बहुत कॉन्सेप्ट के साथ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए है क्या कि उन्नीस सौ दो, 1902 में उत्तर प्रदेश को आगरा व अवध, आगरा व अवध संयुक्त, आगरा व अवध संयुक्त प्रांत, आगरा व अवध संयुक्त प्रांत कहा जाता था, ठीक। और जैसे ही उन्नीस सौ सैंतीस आया तो उन्नीस सौ सैंतीस का में इसका नाम रख दिया गया संयुक्त प्रांत, संयुक्त प्रांत या यूनाइटेड प्रोविंस, ठीक, इसको अंग्रेजी में बोला जाता है, ठीक, यूनाइटेड, यूनाइटेड प्रोविंस, ठीक, अंग्रेजी में बोलते हैं, ठीक है। यानी उन्नीस सौ सैंतीस में उत्तर प्रदेश को संयुक्त प्रांत कहा गया, 1902 में इसको आगरा अवध संयुक्त प्रांत कहा जाता था, ठीक। जैसे ही 24 जनवरी 1950 को, कई किताबों में गलत लिखा है, ठीक, तो मैं बहुत ही निचोड़ के साथ, बहुत ही कॉन्सेप्ट के साथ बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश का गठन होता है। यानी कहने का मतलब यह क्वेश्चन बनेगा कि उत्तर प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश कब हुआ, तो 24 जनवरी 1950। यानी क्वेश्चन एक और बनता है कि यूपी दिवस, तो यूपी दिवस कब है, तो 24 जनवरी 1950, ठीक। अब देखिए यानी उत्तर प्रदेश कब बना, तो 24 जनवरी 1950। इससे पहले उसको क्या कहा जाता था, संयुक्त प्रांत कहा जाता है। यानी क्वेश्चन बन सकता है कि 24 जनवरी 1950 से पहले उत्तर प्रदेश का क्या नाम था, तो संयुक्त प्रांत, ठीक। या उन्नीस सौ सैंतीस में उत्तर प्रदेश को क्या कहा जाता था, तो संयुक्त प्रांत, ठीक। तो ये सब थोड़ा क्वेश्चन घुमा कर बनते हैं, इन सब चीज़ों पर आपको ध्यान देने चाहिए, ठीक। आगे चलते हैं। अब देखिए उसके बाद एक नवंबर, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को उत्तर प्रदेश का क्या हुआ, पुनर्गठन हुआ। ये हम पहले संविधान के वीडियो में पार्ट में बता चुके हैं कि पहली बार राज्यों का पुनर्गठन कब हुआ, तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, जिसमें चौदह राज्य पाँच केंद्र शासित प्रदेश थे, ठीक। पीछे के वीडियो में तमाम ये सब मैटर हमने डाल रखे हैं, उसको आप देखेंगे तो मालूम चल जाएगा, ठीक ना। यानी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन होता है। उत्तर प्रदेश की स्थापना चौबीस नवंबर चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को होती है और चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाया जाता है। तो ये दिवस के माध्यम यानी उत्तर प्रदेश का एक यह आपका गठन के बारे में रहा। उसके बाद उत्तर प्रदेश की राजधानी में भी थोड़ा कंफ्यूजन आपको रहती है, उसको बताने चाहूँगा, ठीक। देखिए उत्तर प्रदेश की राजधानी सबसे पहले आपको अठारह सौ अड़तीस, अठारह सौ अड़तीस में उत्तर प्रदेश की राजधानी आगरा थी, ठीक। जैसे ही अठारह सौ अंठावन आया तो उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ हो गई, इलाहाबाद। कहाँ हो गई, इलाहाबाद, जिसको वर्तमान में क्या कहा जा रहा है, प्रयागराज, प्रयागराज, ठीक ठीक। यानी कहने का मतलब उन्नीस सौ अड़तीस से उन्नीस सौ अंठावन तक उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ थी, आगरा थी। उन्नीस सौ अंठावन में उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ बनी, इलाहाबाद बनी, ठीक। थोड़ा बहुत आप याद करना चाहेंगे तो ये और ऐसे लिखा जाता है, तो यहाँ जो ये थ्री बना है ऐसे ही बना है, तो आप कॉन्सेप्ट के साथ इसको मिला सकते हैं। जैसे मान लीजिए फाइव बना है तो यहाँ पर ये जो ई हम बना रहे हैं कुछ ऐसे ही बना रहे हैं, ठीक। तो थोड़ा बहुत समझ सकते हैं, तो इलाहाबाद हो गया, ठीक। यानी उन्नीस सौ अड़तीस में उत्तर प्रदेश की राजधानी आगरा थी, कब तक, तो उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ अंठावन में उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ होती है, तो इलाहाबाद होती है। और फिर से उन्नीस सौ इक्कीस में, ठीक, यानी उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ इक्कीस तक उत्तर प्रदेश की राजधानी इलाहाबाद रहती है। पुनः उन्नीस सौ इक्कीस में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, ठीक, जो आंशिक राजधानी थी, पूर्ण का पूर्ण रूप से नहीं था, आंशिक राजधानी थी, ठीक। उसके बाद पुनः उन्नीस सौ पैंतीस में, 1935 में उत्तर प्रदेश की पूर्णकालिक राजधानी बनी, पूर्ण राजधानी, पूर्ण राजधानी लखनऊ बना, ठीक ना। ठीक, यानी क्वेश्चन बनता है, बहुत बेहद क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन बनता है कि उन्नीस सौ अठारह सौ अड़तीस में उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ रही, तो आगरा रही। आगरा की स्थापना आपको मालूम होगा कि सिकंदर लोधी ने किया था पंद्रह सौ चार ईस्वी में, ठीक। अठारह सौ अंठावन में इलाहाबाद राजधानी रही, कब तक, तो उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ इक्कीस में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ बनी। उसके बाद पूर्ण राजधानी अगर देखा जाए तो कहाँ होता है, लखनऊ, तो कब बनता है, उन्नीस सौ पैंतीस में, ठीक। तो ये राजधानी का क्रम रहा उत्तर प्रदेश, ठीक। आगे चलते हैं, बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा। ये कुछ हमारा उत्तर प्रदेश से परिचय रहा, ठीक, जो आपको मैंने बहुत ही आसान साधारण भाषा में समझाने के प्रयास कर रहा हूँ, ठीक। तो उसके बाद आगे आते हैं, देखिए कुछ और चीज़ें बताने चाहेंगे, ठीक। जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीट संख्या, लोकसभा सीट संख्या आपका अस्सी है, राज्यसभा सीट संख्या आपका इकतीस है, ठीक। विधानसभा सीट संख्या, विधानसभा सीट संख्या आपका देखिए सीट संख्या सदस्य संख्या में अंतर होता है, ये दिमाग में बैठा लीजिएगा। जब सीट संख्या पूछे, क्षेत्र पूछे तो उसमें अंतर हो जाता है। देखिए विधानसभा सीट संख्या उत्तर प्रदेश में आपका 403 है, विधानसभा सीट संख्या उत्तर प्रदेश में कितना है, 403 है। आज जब क्वेश्चन ये बनेगा कि विधानसभा सदस्य संख्या यानी विधानसभा सदस्य संख्या जब क्वेश्चन बनता है तो 404, यानी उत्तर प्रदेश में विधानसभा सदस्य संख्या कितना है, 404 है, और सीट संख्या कितना है, 403 है। यानी एक जो होता है एक राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किया जाता है एक इंडियन समुदाय से, आपको मालूम होगा, ठीक। उसके बाद आपका एक विधान परिषद होता है, विधान परिषद, ठीक। तो विधान परिषद में वर्तमान समय में सीट संख्या आपका लगभग सौ है, ठीक। तो ये आपका उत्तर प्रदेश का परिचय रहा, ठीक। इसमें आगे चलते हैं, देखिए उत्तर प्रदेश की जो विधान मंडल है वो द्विसदनात्मक, यहाँ पर विधानसभा भी है, विधान परिषद भी, ये आपको बखूबी आपको मालूम होगा, ठीक। आगे चलते हैं, ठीक। अब एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश के क्वेश्चन बनता है कि उत्तर प्रदेश के कितने राज्य, कितने जिलों की सीमा दिल्ली एनसीआर में शामिल है, यानी दिल्ली एनसीआर यानी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, एनसीआर यानी नेशनल कैपिटल रीजन यानी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में तो कितने जिले हैं, तो आठ जिले हैं, ये याद रखिएगा, कितने जिले, आठ जिले। और आठवां जिला कौन बना, तो आठवां जो जिला बना, आठवां जिला यानी आठवां जिला एनसीआर में है, एन एनसीआर में शामिल होने वाला, ठीक, कौन है, तो आपका शामली, यानी शामिल हुआ, कौन हुआ, तो शामली, यानी शामिल शामली, याद कर लेंगे, बेहद आसान है, ठीक। उसके बाद देखिए जो मंडलों की संख्या यानी अठारहवां मंडल कौन बना, तो अठारहवां मंडल आपका अलीगढ़, अलीगढ़, ठीक। उसके बाद सत्रहवां नगर निगम, अठारहवां मंडल, ठीक, सत्रहवां नगर निगम आपका शाहजहाँपुर, शाहजहाँपुर। ठीक, तो ये सब परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट मैं बताने का कोशिश कर रहा हूँ। ठीक, अभी आगे चलते हैं, इसी में आगे चलते हैं। अब देखिए, अभी तक आपको मालूम होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा लखीमपुर खीरी है, सबसे छोटा जिला हापुड़ हो गया। ठीक, उत्तर प्रदेश में कुछ जिलों की संख्या पचहत्तर है। ठीक, कुल आपके मंडल अठारह हैं, नगर निगम सत्रह हैं। ये सारी चीज़ हमने बताया, बेहद आसान भाषा में बताने की कोशिश की। ठीक, आगे भी आपका ऐसे वीडियो जारी रहेगा। ठीक, आप अधिक से अधिक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद, नमस्कार।